बश्कार दोस्तो आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तो आज हम 5000 साल पुरा ने एक ऐसे रहस्य से परदा उठाने जा रहे हैं जिसे इस दुनिया के केवल एक परतिसत लोग ही जानते हैं क्या कभी आपने इस दुनिया के सबसे सक्सेस्फूल लोगों को बात करते हैं या स्पीच देते देखा हैं अगर नहीं तो आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं क्या आप इन सब में कुछ एक समानेताय दिखाई दी है आप देख पाई हैं अगर आप गौर कर पाते हैं तो आप देख सकते हैं कि एलन मार्क से लेकर रोनाल्डो तक बड़े से बड़े दिखत जब ही अपना इंटर्वियू या स्पीच देते हैं तो वो अपने हाथों को एक विशेस मुद्राम रखते हैं आखिर क्या रहस हैं इन मुद्राओं में जिनका इस्तमाल विदेश में बहुत समय से किया जा रहा है लेकिन जहां काया रहस हैं वही के लोग इस बादे में अंजान हैं हाथों की विशेस मुद्रा को आप अंग्रेजी में हैं के जर्श करते हैं और बेसक एक बाद उनकी सिक्लेड को जानने के बाद आप भी बात करते समय इन हस्तमुद्राओं का इस्तमाल ज़रूर करेंगे यह बात हैं आज से हजारों साल पहले की हमेशा की तरह बुद्ध एक विशेश परका की मुद्रा में बैठ कर ध्यान कर दहे थे उनके सभी सिल्ष भी ध्यान की आवस्था में लीन थे कुछ घंटे बाद जब बुद्ध ध्यान आवस्ता से बाहर आय तो एक सिष्य ने उनके हाथ की विशेश मुद्रा पर प्रश्न किया सिष्य को गुरु कुल में आये अभी कुछी समय हुआ था इसलिए उसे बुद्ध के विशेश मुद्रा में बैड़कर ध्यान करने का दहस्य नहीं पता था बुद्ध मुस्कुराय उन्होंने उस प्यारे सिष्य को अपने पास बुलाया और कहा आओ सिष्य मैं तुम्हें इस संसार के सबसे प्राचिन रहस के बारे में बताता हूँ हस्ट मुद्राओं का यह रहस आज भी बहुत बिशेश है क्योंकि इसी रहस में इस पूर्य प्राम्हन के संचालन का रहस छुपा है यह सुनकर सिष्य ने कहा कैसे गुरुजी बुध्य ने सिष्य का हाथ अपने हाथों में लिया और फिर हुआ समझाने लगे की कैसे इन हाथों की विशेश मुद्राएं हमारे जीवन को नीडर, भयमोक्त, दिरगावू और सक्तिसाली बनाती है तुमारे हाथों में पाच उङलिया है और पाच उङलियों में इस ब्राम्हंड के पाच और तत्व का समझाने है हर उङली में अलग तत्व है अंगुठा, अगनी ततों को, तरजनी, बायू को, माध्यमा, अन्तिरिक्ष को और अनामी का धर्ती को और अंत में कनिष्ट जल ततों को दर्शाती है जब हम इन पांचों उगलियों को किसी विशेस मुद्राय में जोडते हैं तो हम इन पांचों ततोर से बने हमारे सरीर को संतुलित कर लेते हैं यह मुद्राय हमारे ज्यान को हमारे लक्ष पर किनरीत करते हैं और इनका हमारी सफलता में अभिन योगदान होता है यह मुद्राएं हमारे सरीर, मन और आत्मा को संतुलन मिला कर हमारी सारी उर्जा को हमारे उदेश पर एकागरे रखती है अब जो मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ उसे पूरे ध्यान से सुनो अपने हाथों के दोनों अंगुठों को भीतर की ओर तथा तरजनी अंगली को बाहर की ओर मिलाओ और बाकी अंगलियों को मोड़ दो इस हस्त मुद्रा को उच्टम ग्यानोदे मुद्रा कहते हैं यह सबसे सक्तिसाली मुद्रा है इसी मुद्रा का प्रियोग सबसे अधिक किया जाता है क्योंकि इस मुद्रा में एक विशेश रहस्य है जब हम अपने हाथों को इस मुद्रा में रखते हैं तो यह हमारे मन और आत्मा के भीतर और बाहर के जगरुपता को बढ़ाता है इसी मुद्रा का प्रियोग मैं भी करता हूँ क्योंकि हमारे मस्तिक्ष को भी हर परकार के तन्ना और आनावसक विचारों से एक मुद्रा दूर रखती है इसलिए हमें हर परकार के सिन्ता नकरतमकता आधिसे वाहा निकलती है और हमारे भीतर आत्म विश्वास और जाग्रिती पैदा कराती है यह हमारी निने लेने की सक्ति को मजबूत बनाती है हमें भवनात्मक रूप से एकार्ड रहती है इसे से हमारे ब्रक्तित्यों में एक नई चमक आती है यही कारण है कि इस मुद्रा को न क्योंवाल मैं बलकि इस संसार के सबसे सफलतम लोग भी बातचित के दरान उप्योग करते हैं इस मुद्रा के साथ बात करने से हमारा आत्मे विश्वास अधिक रहता है और हमारा ध्यान हमारा विशय पर केंद्रित रहता है उस्तम ग्यानोदे मुद्रा को सक्ति के प्रतिक के रुप में भी जाना जाता है क्योंकि इस मुद्रा में बात करते समय आयनाय आत्मे विश्वास से ऐसा लगता है कि सामने वाले व्यक्ति पुदी तरह से सच बोल रहा है शिस चुपचप बुद्ध की बाते सुन रहा था उसे ऐसा लग रहा था मानो इस्वार स्वायम उसे इस हस्तमुद्रा के विशय में बता रहे हैं गुरु ने बताना जारी रखा और कहा सिरसे उस्तम ग्यान उदय मुद्रा तुम्हारा ग्यान के उस्तम अस्तर तक ले जाएगा। गुरु ने हस्त मुद्रा के बारे में बताते हुए कहा कि तुम जानते हो सिरसे अगला हस्त मुद्रा क्या है। नमस्कार की मुद्रा में जब तुम मुझे परनाम करते हो तो उस हस्त मुद्रा में भी एक रहस्य है अपने दोनों हाथों को जोड़का हिदय के पास लाओ और फिर केवल पाचों उंगलियों को छोड़कर अपने हाथ को अलग कर लो अपने उंगलियों पर हलका सा दबाव महसूस करो और तीन बार गहरी सांस लेकर इस मुद्रा का भ्यास करो इस मुद्रा को हाकिनी मुद्रा के नाम से जाना जाता है जो भारत के पस्षिमी हिसे के एक महान देवता के नाम पर है सांस्क्रित में हाकिनी का अर्थ होता है सरोशक्तिमान यह मुद्रया भी इस दुनिया के सफलतम लोगों द्वारा प्रयोग किया जाता है जब तुम अपने हाथों की सभी मुल्यों को प्रस्पर मिलाकर हाकिनी मुद्रया में लाते हो तो हमारा मस्तिक्ष एक विशेश नियंतरन सक्ती परदान करता है इस मुद्रया से हमारा मन तुरंट इस्थिर और सांत हो जाता है सिस बहुत ही चंचल सभाव का था वह तुरंट इस मुद्रया को प्रयोग करने लगा बुद्ध फिल मुश्कुराए और उन्होंने कहा सभाव सिस अब इसी मुद्रया में बढ़कर अनु मुद्रयाओं में चिपे रहस को समझो सिस सिस ने मुश्कुरा कर कहा जी गुरुजी बुद्ध ने आगे ध्यान मुद्रया के बिशा में बताया सिस तुमने अक्सर कई साधू को ध्यान की मुद्रया में बैठे देखा होगा वह जी हस्त मुद्रया का उप्रयोग करते हैं उसे कहते हैं ध्यान मुद्रया इस मुद्रया में हम अपने हाथों को कुछ इस अवस्था में रखते हैं जिसमें हमारा दाया हाथ बाय हाथ के उपर होता है इस मुद्रा का प्रयोग करने से पहले अपने आपको पुदी तदह से विश्राम के वास्ता में लाकर इस्थिर बठ जाओ और उसके बाद अपने हाथों को भी ध्यान मुद्रा में ले आओ यह एक बात गौर करने वाली हैं सिस्थिर ध्यान की हस्त मुद्रा में हमारे अंगुठे एक दुसरे से मिले होते हैं जो अगनी तत्तों का प्रतीक है वहीं बाकी सारी उंगलिया जो बाकी तत्तों को दर्शाती हैं वो विश्राम में रहती हैं इस मुद्रा की असंखे लाभ हैं इस मुद्रा में ध्यान करने से तुम्हारा मन हमेशा एकाग्र और इस्थी रहेगा साथ ही यह तुम्हारे मन की सांती को भी बढ़ाएगी ध्यान के समय तुम्हारे मन में आने वाले आनावसेक विचारों को रोकने में यह हस्त मुद्रा सो परतिसत लवकादी हैं अग इस मुद्रा में तुम अपने अंगुठे को अपनी मध्धे और तरजनी अंगुलियों से चिपका दो। ध्यान रहे अंगुलियों को कुछ इस तरह रखो जिसे तुम्हारी अंगुलियों में हलका सा दबाव बनी रहे। कुबेर मुद्रा का लगतार पन्रह दिन अभ्यास करने से तुम्हें जीवान में आनद चमत का फायदे देखने को मिलेंगे। यह मुद्रा तुम्हारी रख्त संचार को ठीक करेगी और रख्त प्रवा को हिर्दय में बढ़ा कर सादीर के हर अंग तक पहुँचाएगी। यह हस्त मुद्रा तुम्हारी अस्मारा सक्ती में ब्रिधी करेगी और रप्त का प्रवा मस्तिक्स में बेहतर होने से ब्रिधी मता में भी ब्रिधी होगी इस मुद्रा से तुम्हारा मस्तिक्स अपने लक्ष पर एकगर रहेगा और तुम्हें अपनी सफलता हासिल करने में चाहे जितनी चुनवतिया नजर आए तुम्हें उन्हें जितने का मार्ग साप दिखाई देगा क्योंकि यह मुद्रा तुम्हारा हिल्दय और मस्तिक्स को विशेश प्रकासे प्रसिक्षित कर देगा। इन सभी मुद्राओं में एक और विशेश हस मुद्रा है, जिसका इस्तेमाल ग्यान प्राप्ति के लिए किया जाता है। इसे चिन्द ग्यान मुद्रा कहते हैं। संस्क्रित में चिन्द का आर्थ है चेतिना। तुमनें देखा होगा कई बार हम सब और अन बहुत से लोग भी इस मुद्रा का इस्तेमाल करते हैं, जब उन्हें साधना से ज्ञान प्राप्ति करनी होती हैं, योग में भी हम अक्साद इसी मुद्रा का प्रयोग करते हैं, क्योंकि यह मुद्रा ज्ञान प्राप्ति का मार् खुलते हैं हमें इस दुनिया को देखने का एक अलग ही नजरिया मिलता है इस मुद्रा में आपने अंगुठे इतने हलके दबाव में मिलनी चाहिए जितने कि तुम एक काज़ पकरने के लिए करते हो जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि चिंध ज्ञान जिसमें चिंध यानी चेतना और ज्ञान की विधी होती हैं कैंकि यह हमारे बाईव और अगनी तत्र को एक साथ मिला देती हैं जो हमारे चेतन मस्तिष को जागरित करती हैं अगली मुद्रा से मुद्रा इस मुद्रा में अपनी एक हाथ की अंगुठे को कनिश्ट तक ले जाएं और दूसरे हाथ की सभी चार अंगुलियों को अपनी अंगुठे पर रख दें ठीक इसी तरह जैसे कि तुम इस चित्र में देख सकते हो अब जब भी सांस भीतर लो अपने हाथों की अंगुलियों को खोलते जाओ इस मुद्रा में लागतार 15 मिनट बैठ कर कम से कम साथ पर अपने हाथों को खोलो और बंद करो जब भी अपने हाथों को खोलो तो कल्पना करो, तुम्हारे अंदर से सारे डर, चिंता, तनाओ और साथ सब बाहर निकल रहे हैं, यह मुद्रा तुम्हारे भीतर मौजूद चुम्बकिय सक्ति को बढ़ाती है, और तुम्हें बोधिक रूप से ससक्त बनाती है, अगनी मुद्रा भी बहुत ही खास है, सिसेया मुद्रा हमारे जीवन में नई आउसरों के मार्ण खोलने में सहायता करती है, तुम्हारा मस्तिक से नए मार्णों पर चलने के लिए तयार रहता है, जिससे तुम अपने अंदर एक नाया अत्मे बल महसूस करते हो, इस मुद्रा को गरेश मुद्रा कहते हैं, इस मुद्रा में अपने हाथ सीने के पास लाकर अपनी सभी अंगलियों को परसपर फसा कर बंद किया जाता है, ऐसा माना जाता है कि यह मुद्रा तुम्हारे जीवन की सभी समस्याओं को समाप्त करके तुम्हारे जीवन में नए आउसरों को की सक्ति देती हैं, ध्यान के समय यह मुद्रा अपनाने से तुम्हारा मन अपने सरीर के केंद्र पर ध्यान केंदित रखता है, इसका अर्थ है कि यह मुद्रा साथ में से एक चक्र अनाहत को तुम्हारा हिल्दर के पास मौजूद है जो जागरित करता है, जिसे तुम्हारे जिवन में प्रेम, संती, सामरस्ता आती है। इस मुद्रा का प्रयोग करने के लिए सबसे पहले अपनी कमर सिधी कर ध्यान की अवस्ता में बैठ जाओ। अपने दोनों हाथों को अपने सीने के पास लाकर कुछ इस तरह से मिलाओ। और उल्टीर दिशा में बल लगा कर अपनी बाजू को खीचो ऐसा करने से ना केवल तुम्हारी बाजू मजबूत होगी बलकि तुम्हें तुम्हारा पाचन सक्ती भी मजबूत होगी जिसे तुम्हें कभी मोटापा का सामना नहीं करना पड़ेगा। यह मुद्रा तुम्हारे कंधो और बाजू के दर्ध में भी राहत पहुंचाएगी। दोस्तो, गुरु ने बेग्यानिक द्रिश्टी से भी सीर्ष को इनहस मुद्राओं में छुपे रहस से औगत कराया। उन्होंने कहा बग्यानिक द्रिष्टी से हमारे हाथों में 3000 से भी ज्वादा मेगनोरिस्पिक्टर पाये जाते हैं। जो वेग्यानिक प्रदिष्टे में खड़ी उतरी हैं। यह हम अपने मन मस्तिक्स में एक ससक्त संकेत भेचते हैं। जिसे हमारा मस्तिक्स एक नए इंटेलिजेंस लेवल को प्राथ करता है। यह हमारे निनने लेने की छमता को बढ़ाता है। और हमारे मन में एक नए चेतना का बिंदू स्रुजित करता है। बुद्ध के ग्यान के खजाने से हस्त मुद्राओं का ग्यान पाकर सिस संतुष्ट हुआ। और उनका धन्यवाद कर अलग-अलग हस्त मुद्राओं का अभ्यास करने लगा। तो हम आसा करते हैं कि आप भी अपने जीवन में इन हस्त मुद्राओं का प्रयोग करेंगे और इन में चुपे रहस्य से अपने जीवन में प्रकास की नई किरन लाएंगे उमीद करते हैं कि यह कहानी आपको जरूर अच्छी लगी होगी यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इस कहानी को अन तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद नमस्कार